Hello captains of armband, आज के शो में आपका स्वागत है। और भाई ISL टीम्स इतने प्लेयर क्यों रिलीज कर रही है, ये मेरे दिमाग में कहीं नहीं फिट बैठ रहा है कि भाई कितने प्लेयर्स रिलीज करेंगे। दो का तो न्यूज मैं आज ही कवर करूंगा और एक का न्यूज भी मुझे कवर करना पड़ेगा क्योंकि इतने सारे न्यूज कवर हो रहे हैं, इतने सारे प्लेयर्स रिलीज हो रहे हैं, इतने सारे ट्रांसफर न्यूज आ रहे हैं। It's just crazy what is happening out there. So guys, तीन न्यूज कवर करने को है। I will not take a time, I will just go into the video and start with Rostyn Griffiths is released. और भाई ये शॉकर था, शॉकर। mumbai city fc के कोच पीटर केटकी को मेरे तरफ से एक बहुत बड़ा सल्यूट। पीटर केटकी एक चीज समझ चुके थे, Rostyn Griffiths तीन बार मारपीट हुआ मुंबई के मैच में, मुंबई वर्सेस केरला, मुंबई वर्सेस मोहन बगान, मुंबई वर्सेस और यहां पे फिर से जो मुंबई ने मैच खेला अगेंस्ट odisha fc, तीन बार मारपीट हुआ। और तीनों बार कौन इसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे थे और कोई नहीं, Rostyn Griffiths. सो Rostyn Griffiths जो टीम के ऊपर जो उनका जो इन्फ्लुएंस था वो कहीं पीटर केटकी को चुभ रहा था, क्योंकि मैच के बाद हमने देखा कि एक यंग प्लेयर मिडिल फिंगर दिखा रहे थे सपोर्टर्स को, which was absolutely not something that you want to see in Indian football, क्योंकि Indian football is still in the growing stage और कभी भी नहीं, अगर ग्रो कर भी जाता है it's not acceptable. So यहां से एक डिसीजन जितना मुझे लगा है कि पीटर केटकी ने इसको एक डिसिप्लिनरी इशू के तौर पे देखा है और डिसिप्लिनरी इशू की तरह से ही उन्होंने Rostyn Griffiths को रिलीज किया। क्योंकि अगर मैं फुटबॉल की बात करूं, Rostyn Griffiths के आसपास कोई भी डिफेंडर mumbai city fc में है नहीं। यूएल वैन को आप सेंटर बैक खिला सकते हो बट उतने अच्छे सेंटर बैक वो है नहीं। Tiri is injury prone, so market में मुंबई को जाके फिर से एक सेंटर बैक खरीदना पड़ेगा और वो भी किस दिन, ट्वेंटी सेवेंथ आज। ये बेसिकली पीटर केटकी ने यही समझा कि ड्रेसिंग रूम का बॉस मैं हूं and I want some discipline in the team, I want some statutory things in the team. और ये उन्होंने बेसिकली अपने टीम में स्टैट्यूट सेट किया कि भाई in this team you have to be discipline in this team. देखो स्पेशली पीटर केटकी को मुंबई में लाया गया है यंग प्लेयर्स डेवलपमेंट के लिए और उनके अंडर में गुरकीरत, आयुष, विक्रम जैसे प्लेयर्स खेलेंगे, वालपुया जैसे प्लेयर्स खेलेंगे और उनसे अच्छे परफॉर्मेंस के एक्सपेक्टेशन भी रहेगा। बट उनके टीम में अगर एक यंग प्लेयर को अच्छा परफॉर्म करना है, the first and foremost the most important thing उनके टीम के लिए क्या होता है, उनके टीम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होता है डिसिप्लिन एक यंग प्लेयर के लिए। सो, अगर इतना इल डिसिप्लिन टीम में होता है, इतने सारे रेड कार्ड्स देखते हैं, बंदा का दिमाग खराब हो जाता है। So I am totally totally understanding why and why the reason कि क्यों mumbai city fc ने Rostyn Griffiths को रिलीज किया होगा, क्योंकि डिसिप्लिनरी इशू के अलावा और कोई नहीं रीजन था। और इस रीजन से क्या मुंबई के परफॉर्मेंस में इफेक्ट पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा।
मुंबई के परफॉर्मेंस में इफेक्ट पड़ेगा and they will suffer from this, they will genuinely suffer from this. और उन्हें डिफेंसिवली सफर करना भी पड़ेगा क्योंकि तीरी बहुत टाइम के बाद ही स्टिल रस्टी, योएल वैनियफ एक सेंटर बैक है नहीं, और अगर आप योएल वैनियफ को सेंटर बैक के तरह पे खिलाते हो in midfield you don't have a central defensive midfielder, so आप मोहन बगान की तरह डिफेंस में एक्सपोज हो जाओगे। And unlike Mohun Bagan you don't have Indian national team level CDM in the team, क्योंकि देखो भाई अपुया बहुत दिनों से सीडीएम नहीं खेलता, so Apuia is not your CDM, so आपके लिए एक बहुत बड़ा इशू है। सो मुंबई ने बेसिकली एक बहुत बड़ा रिस्क लिया है। क्या ये रिस्क पे ऑफ करेगा ना कि ये रिस्क पे ऑफ नहीं करेगा, that is something is very hard to tell. So from my point of view I am very clear, Mumbai ने ये एक डिसिप्लिनरी इशू के वजह से ही किया है। So now moving on to the second issue, that is NorthEast United releases Pragyan. This was a shocker. This was actually a shocker. और हम यहाँ पे प्रज्ञान के बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले let's take all those comments as well. Comments ले लेते हैं, उसके बाद प्रज्ञान के बारे में जाएंगे। हेलो साइलेंट किलर भाई, साना टू बीएफसी रूमर का क्या अपडेट है भाई? अभी रूमर तो रूमर के स्टेज में ही है, कुछ फाइनलाइज नहीं हुआ है, but Sana will go out, that's for sure. लगता है निखिल पुजारी एनयूएफसी में आएगा। भाई निखिल पुजारी कहीं पे भी जा सकते हैं, एनयूएफसी मुझे नहीं लगता, ईस्ट बंगाल एनयूएफसी दोनों ही फाइट में है, anybody of them can win. यार मुझे एक बात समझ में नहीं आती, फुटबॉल में ऑस्ट्रेलिया एशियन टीम खेलाती है ऑस्ट्रेलिया में और क्रिकेट में एशियन टीम नहीं। भाई इशू बहुत इजी है, ओशनिया फुटबॉल में कुछ टीम है नहीं अच्छे, तो Australia does play as an Asian team. So क्या अरिंदम भट्टाचार्य को एनएफसी लोन डील में इंटर काशी ले सकता है? नहीं तो ले, लेना तो नहीं चाहिए भाई। बीएफसी स्लावको टू मुंबई, भाई स्लावको को सारे टीम में फेंकने की कोशिश बंद करो, जहां पे स्लावको जाएगा जाएगा। Unknown 69, you can't force him to go. भाई प्रज्ञान के लिए बुरा लग रहा है, लोकल लड़का था बेचारा, बिना क्लब रह गया। He will get some club, don't worry in the I League. Pragyan Gogoi को रिलीज कर दिया है, this is the news that we will cover bro. Ticket sold, full stadium होना ही था भाई, Odisha fans will be there. FC का क्या हुआ भाई? नहीं न्यूज आ रहा है भाई, कोई न्यूज नहीं आ रहा है। एफसी फॉरेन प्लेयर जरूर आएगा थर्टी फर्स्ट के खिलाफ। I know last दिन थर्टी फर्स्ट को मैं पागल हो जाऊंगा, that's the only thing which will happen. Good work bro, you are the only guy who covers ISL news updates, keep it bro. भाई ऐसा ही करता रहूंगा, बहुत सारे लोग हैं नेशनल टीम कवर करने के लिए, इसलिए मैं नेशनल टीम उतना ज्यादा कवर नहीं करता। My priority will always be ISL. So now moving on to the second news. Second news क्या है? सेकंड न्यूज है Pragyan gogoi को northeast United FC ने छोड़ दिया है। और सच बात बोलूं तो मुझे कोई लॉजिक नहीं दिखी इसमें। द ओनली लॉजिक इज आपके पास बहुत ज्यादा विंगर्स, बहुत ज्यादा वाइड मिडफील्डर्स है, this is the only reason क्यों आपने Pragyan gogoi को छोड़ा होगा। अदरवाइज कोई रीजन नहीं है Pragyan gogoi को छोड़ने का। His performance was inconsistent, I know that, but उनसे भी इनकंसिस्टेंट प्लेयर टीम में ज्यादा है and they are still in the team, but he is not. Very hard to tell क्या हुआ है बिटवीन द सीन्स. मुझे लगता है कि शायद NortheastUnitedFC right now market में जाके कुछ प्लेयर्स खरीदने की कोशिश करेंगे। They will try to buy some players and for that they will need money, they will need wages. और यही रीजन था कि वेज कट कर दिया है बेसिकली प्रज्ञान को छोड़ के। And I totally feel sorry for Pragyan, he is currently release, but again उनके पास चार दिन है और मुझे लगता है कि ileague के बहुत सारे टीम्स हैं जो उनको लेना चाहेगी। Teams like Mohammedan Sporting, teams like Sreenidi Deccan, team like Gokulam Kerala जिनको विंगर्स की जरूरत है, इंडियन विंगर्स की जरूरत है, they will absolutely go and try to buy him, इसमें कोई डाउट नहीं है। So I am not very much worried about him क्योंकि टीम जरूर मिलेगा, बट छोड़ा क्यों है आई एब्सोल्युटली डोंट नो, क्योंकि मुझे अभी भी बहुत क्लियर है अगर आप पैसों के वजह से छोड़ रहे हो कि to get money that may will be the only reason, क्योंकि फुटबॉल इशू नहीं हो सकता, उनसे भी इनकंसिस्टेंट प्लेयर टीम में खेल रहे हैं। अगर मैं प्रज्ञान को टीम से निकाल दूं, जितिन को भी टीम से निकाल देना चाहिए, because Jitin is also playing very good football, but बहुत ज्यादा चांसेस मिले, Pragyan didn't get that much chances, and also he is a local lad as well, जो मैं बोल रहा था। सो ये एक, ये एक मुझे लगता है कि भाई Pragyan gogoi को छोड़ दिया है, so absolutely they will go and try to buy someone from the market as of right now. किसी एक प्लेयर को तो वो जरूर खरीदने की कोशिश करेंगे जाके मार्केट में। क्या वो सेंटर बैक होगा, क्या वो इंडियन मिडफील्डर होगा, क्या वो विंगर होगा, प्रज्ञान के जगह में विंगर ही होना चाहिए। बट मुझे अभी भी लगता है कि नॉर्थ ईस्ट की टीम शायद निखिल पुजारी के ऊपर थोड़ा पिवट करेंगी, they will try to get Nikhil Poojary from the market. और अगर निखिल पुजारी नहीं मिलता, I still think they will go for an Indian midfielder, क्योंकि मिडफील्ड अभी भी नॉर्थ ईस्ट का वीकनेस है। The foreign midfielders are the mainstay, एक अच्छा इंडियन मिडफील्डर चाहिए फाल्गुनी सिंह के अलावा। Falguni is there but they will still need another Indian midfielder as well. So एक इंडियन मिडफील्डर या शायद Nikhil Poojary maybe someone is in the target of NortheastUnitedFC. Otherwise Pragyan के रिलीज का कोई चीज मुझे नहीं बनता। एंड ऑल्सो ये चीज मुझे लगता है कि भाई NortheastUnitedFC को लाल बियाकनिया के लिए जरूर जाना चाहिए। शिलोंग का प्लेयर है, ए ब्रिलियंट प्लेयर लाल बियाकनिया। सो लाल बियाकनिया एक प्लेयर हो सकते हैं जिसके लिए NortheastUnitedFC को जरूर जरूर जाना चाहिए। So I don't know if they will go for the Aizawl player that is Lal Biaknia. So that is something that I want to see. But देखते हैं क्या होता है भाई, कोई प्लेयर्स खरीदेंगे या प्रज्ञान का रिप्लेसमेंट, मैं नहीं बोल सकता भाई। नॉर्थ ईस्ट का बहुत भाई, नॉर्थ ईस्ट का मुझे समझ में नहीं आ रहा। दे आर, दे, मुझे जितना पता चला था कि वो एक इंडियन प्लेयर खरीदेंगे, बट दे आरंट बाइंग। देखो एफसी गोवा को अभी भी एक फॉरेनर खरीदना है, Mohun Bagan will try to replace a foreigner. बहुत कुछ होगा लास्ट कुछ दिनों में, मैं बोल रहा हूं ना, मैं पागल हो जाऊंगा, वही होगा लास्ट कुछ दिनों में। शिलोंग लाजोंग का भी Pragyan gogoi इंटरेस्टेड है, hopefully he will go there. Shillong या आइजॉल किसी एक टीम में या नेरोका में खेल ले। North East versus Jamshedpur score prediction bro, बहुत मुश्किल है भाई, दोनों ही टीम्स लास्ट, लास्ट पार्ट में फॉर्म पिक किया है, so I won't tell which team will win, ये क्योंकि मेरे लिए मुश्किल हो जाता है। बट लेट्स नॉट फॉरगेट, पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है उसको कवर कर लेते हैं before moving on to anything, that is Northeast United FC का नेक्स्ट ट्रांसफर क्या हो सकता है? नॉर्थ ईस्ट का next transfer will be an Indian player most probably. Foreigners कोई साइनिंग नहीं होगा, गोलकीपर साइनिंग मुझे नहीं लगता होगा। So Mirshad will most probably be the goalkeeper for the rest of the season, ये मैं आपको पहले ही बता दूं। Northeast United FC are sticking with Mirshad क्योंकि वो जानते हैं कि मार्केट में बहुत ज्यादा अच्छे से गोलकीपर्स राइट नाउ अवेलेबल है नहीं, स्पेशली जो अच्छे गोलकीपर्स है। आप लोग बोलोगे कि नवाज तो बेंच में बैठा हुआ है भाई, but fact is Nawaz doesn't want to come, so does not Dheeraj. So उन दोनों के बारे में बात करके कोई फायदा है नहीं। एंड उनके अलावा अच्छे goalkeepers right now are not there in the market as well, क्योंकि बाकी सब टीम्स के first goalkeeper are pretty much fixed. So यही है scene. So Northeast United FC will go for an Indian outfield player, but that will most probably not be, uh, not be a goalkeeper. Why NFC released him? I don't know bro, I don't know bro. कल डिफेंस वर्सेस अटैक फुल भाई, ईस्ट बंगाल की डिफेंस और ओडिशा का अटैक कल फुल झुंझार देगा एक दूसरे को। भाई क्या लगता है खलीद एफसी वो 2019 वाले एफसी का मैजिक ला पाएगा क्या? बोलना बहुत मुश्किल है भाई, क्योंकि भाई उस टीम का और इस टीम में एक बहुत बड़ा डिफरेंस है कि लीग में अब सारे ही टीम्स बहुत कॉम्पिटिटिव हो चुके थे। उस, उस टाइम तक भी बहुत सारे ऐसे टीम्स थे जो ऑन पेपर बहुत अच्छे नहीं थे, बट इस साल तो सारे ही टीम्स अच्छे हैं। So can he pull off something like this? But Khalid Jamil is famous for doing something. FC Goa का शायद अलग ही कुछ चल रहा है शायद। मुझे लगता है कि एफसी गोवा जिस फॉरेनर के पीछे भाग रही है, I, I think FC Goa का फॉरेनर शायद फ्री एजेंट है एंड शायद जनवरी के महीने के बाद भी आ सकता है वो बंदा। मुझे यही लगता है कि ट्रांसफर विंडो के बाहर से आएगा, क्योंकि ये पर्सनली मुझे लगता है he is a free agent और बॉसमैन साइनिंग का कोई टाइम नहीं होता। सुना है साहिल तबोरा शंकोनील, there is no reason why he shouldn't come. So जो भी हो भाई, let's now move on to the final news of the day, that is East Bengal versus Odisha FC final कल है। And finally Carles Cuadrat versus Sergio Lobera. एक टाइम पे एफसी गोवा और बेंगलुरु में हम इन दोनों को खेलते हुए देखते थे and they played very interesting matches in between them. उन दोनों का राइवलरी भी बहुत फेमस था। So we are once again seeing that rivalry at the final. और यहाँ पे एक एएफसी कप का, एएफसी चैंपियंस लीग का spot is also involved with it. कौन जीत सकता है बोलना बहुत मुश्किल है। मैं एक छोटा सा एनालिसिस यहाँ पे कर देता हूँ। अगर गोलकीपर के बात में कहूँ, अमरिंदर लौट आए हैं, सो मोस्ट प्रोबेबली अमरिंदर ही गोल में रहेंगे। Amarinder versus Prabhsukhan Gill, that's a 50-50 battle. मैं किसी को आगे किसी को पीछे नहीं रखूंगा। डिफेंस की अगर बात करते हैं, East Bengal will go for Hijazi Maher, जो से पार्दो। उसके अलावा they will go for someone like a Mandar Rao Desai, Mandar Rao Desai और निशु कुमार, या निशु कुमार और समवन एल्स। यही चार प्लेयर्स होंगे डिफेंस में। ऑन द अदर हैंड ओडिशा का डिफेंस भी सॉर्टेड है। They will play Carlos Delgado और मुर्तजा फॉल दोनों एक साथ सेंटर बैक के पोजीशन में खेलेंगे। लेफ्ट बैक राइट बैक में there will be in one position Amir Anwar is fix, Lallianzuala Dakshinamurthy से कोई एक खेलेगा in the position of left back. So defence अगर देखूं दोनों टीम के डिफेंस को मैं इवन तौर पे रखूंगा।
थ्रेट की गोल थ्रेट ज्यादा शायद ओडिशा के डिफेंस का होगा, बट प्योर डिफेंडिंग की अगर बात करूं ईस्ट बंगाल की team on a basis of pure defending they are better, but in terms of aerial threat Odisha defence will be kept further ahead. उसके बाद ईस्ट बंगाल का फॉर्मेशन 4-2-3-1 हो जाता है एंड फॉर ओडिशा 4-3-3। सो यहाँ पे डायरेक्ट कंपैरिजन करना मुश्किल होगा, बट मैं फिर से बोलूंगा Odisha midfield are more creative and East Bengal midfield is more defensive. So यही है। सो इन ऑफेंसिवली ओडिशा जरूर आगे रहेगी, they are they have more creative players who are very creative. Ahmed Jahouh जैसे प्लेयर्स, आमेद जाहू आल्सो, देखो भाई मैं सच बात बोलूं तो Ahmed Jahouh is better than Saul Crespo and Sai Goddard is on the same level with Borja Herrera. So foreigner के कोटा में मैं मिडफील्ड में ओडिशा को थोड़ा आगे रखूंगा। In terms of Indian players, एक में शोएब चक्रवर्ती, एक में Puitea, both are in form, so it's a 50-50 battle out there as well. So यही सीन है मिडफील्ड का। पार्शियली शायद ओडिशा कुछ आगे रहेगी। इसके बाद अटैक में आते हैं ईस्ट बंगाल के लिए will be Nanda Kumar Shekhar, Naorem Mahesh Singh and Cleiton Silva with Javier Siverio, यही चार खेलने वाले हैं। And for Odisha, Odisha is pretty much fixed in that issue as well. उनके लिए डिएगो मॉरिशियो, रॉय कृष्णा और आइजैक खेलने वाले हैं। Which team is better on paper बहुत मुश्किल है बोलना, both of them have good players. In terms of Indian players absolutely East Bengal will be ahead. In terms of foreigners I will keep Odisha FC ahead, specially with Diego Mauricio जो राइट नाउ आग बरसा रहे हैं। So it's a totally different kind of a battle tomorrow. Who will come out in the as a winner, very very hard to tell. I won't I won't talk about it, it's very hard to, मैं मैं कोई मैं कोई यहाँ पे कुछ प्रेडिक्शन नहीं करने वाला, बट फिर भी मैं बोलूं as as a as a Mohun Bagan fan I will absolutely support Odisha FC tomorrow, because you know आप जानते हो कि as a Mohun Bagan fan you will support anybody who is against East Bengal. Asian stage हो तो अलग बात है, but again in Indian football I will be supporting Odisha, but again it can be totally very very different. East Bengal भी फाइट में बहुत बहुत हद तक बरकरार है। जो लोग वीडियो देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो, और पार्थिव का पॉडकास्ट कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ, और आज का वीडियो भी कैसा लगा जरूर बताओ। And we will take all the comments right now. Hugo in MCFC, is this true भाई? We will have to see भाई, हुगो आ सकता है एमसीएफसी में, but again before that Mohun Bagan need to sort out the CM choice और सीडीएम चॉइस, सो ये हमें देखना पड़ेगा थोड़ा, बट हो सकता है। सुन रहा है हैदराबाद से कोई आ रहा है एनयूएफसी में, can be Nikhil Poojary, can be Sahil Tavora. Hi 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 Uronia, vamos Odisha Dynamos. Vineet ने यहाँ पे ओडिशा के फैंस को चपेट में ले लिया है। जय Mohun Bagan Sonu, hi bro, hi hi hi. Junior Moreno Mohun Bagan Super Giants rumour, as of right now मेरे पास कोई रूमर नहीं है। जूनियर मोरेनो का जो रूमर आया था वो रूमर के स्टेज में ही रह गया है, so I don't have any rumour about that as well. जय मोहन बागान, जय मोहन बागान। Uh, अगला साल से एएफसी कंपटीशन में 11 फॉरेनर्स को खिला सकते हो, new rules by AFC. Indian football में ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इंडियन फुटबॉल में किसी भी टीम के पास उतना पैसा नहीं है कि 11 फॉरेनर्स पाल सके, स्पेशली 6 को रजिस्टर करके 5 को पालना पड़ेगा, एंड I don't think कि इंडियन फुटबॉल में ये पॉसिबल है। सो द ट्रूथ इज नहीं होने वाला है यहाँ पे वैसे कुछ। बट अगर अगर आप सीरियस हो, मैं अगर मैं अगर मैं जो टीम एशिया फुटबॉल खेलेगी, मैं उनको बोलूंगा इंडियन फुटबॉल का जितना डेवलपमेंट कर, डेवलपमेंट करना है उससे भी वो आपका एक प्रायोरिटी है, बट आपको क्लब फुटबॉल का भी इंपॉर्टेंस है। क्लब फुटबॉल को भी अगर डेवलप करो तो ज्यादा फैंस आएंगे in the stadiums as well. Take a risk, take seven और eight foreigners in the team, आठ या नौ फॉरेनर्स आप टीम में ले सकते हो, स्पेशली जो टीम के इंडियन प्लेयर्स ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं है, जैसे ओडिशा नेक्स्ट साल अगर जाती है, they should take eight foreigners, छह को रजिस्टर करो, दो को खाली रख दो। The two will practice with the team and will do play the odd matches in the Super Cup. They will constantly play in the Super Cup. जब जो कप टूर्नामेंट्स होंगे जैसे डूरंड और सुपर कप में उनको टाइम दो गेम, और स्पेशली नेक्स्ट साल से super cup basically in between the season होगा, वहां पे उनको खिलाओ, उनको एएफसी कप के मैचेस के लिए प्रिपेयर करो। Registered eight players. Mohun Bagan team के पास जिनके पास पैसा है, Mohun Bagan, Mumbai, go with eight foreigners, take a risk, let's see what happens. और नेक्स्ट साल से साफ साफ का चैंपियनशिप भी शुरू होगा, so that's the issue as well. So बहुत कुछ है देखने को भाई। हाँ भाई, वीपी सुए टू जेएफसी क्या हुआ भाई? भाई मुझे नहीं पता भाई क्या हुआ, ये न्यूज बहुत बड़े में आ रहा था, उसके बाद देखना पड़ेगा भाई। Pedri to Mumbai confirm, Rodri to Goa, silent killer भाई, ये सब काम करने के लिए आपको एक दिन मुंबई और गोवा वाले पीट ना दे। Hi bro Jatin, hi hi hi. उरोनिया thank you thank you bro. कोई न्यू प्लेयर आ रहा है भाई बोलो जरा, किस टीम का? न्यू प्लेयर्स तो जरूर आएंगे बट किस टीम का? वर्ल्ड कप क्वालिफाई के लिए सात दिन का ट्रेनिंग का मिला है, बहुत दिन मिला है। अगर आपको अफगानिस्तान के लिए चौदह दिन चाहिए देन आपको कोचिंग छोड़ देनी चाहिए। Seven days is enough for a team like Afghanistan, they are themselves reeling in problems. NEFC में निखिल पुजारी आएगा शायद, मे बी मे बी। सिर्फ एमबीएसजी अफोर्ड कर सकता है ग्यारह फॉरेन प्लेयर्स भाई, मुंबई भी कर सकता है, Mumbai can, Mohun Bagan can, both of this team can. Ryan Edwards to FC Goa, ये जो न्यूज था ये तो अब तो भाई टेबल के अंदर चला गया है, so I don't know how much truth about there is as of right now. पर जो भी होगा until then is goodbye from Armband, tata. फिर मिलते हैं कल रात को दस पैंतालीस को, and we will have a new new Super Cup champion, so we will talk about that. We will also talk about Kwame Peprah and we will talk if there is any new player coming on as well. So guys tata, कल रात को मिलते हैं।